JK News Today में आप सभी का स्वागत है। 2024 लोकसभा चुनावों का आगाज हो चुका है। इलेक्शन कमीशन से लेकर सभी पॉलिटिकल पार्टीज तैयारी में जुट गई हैं। ऐसे में Kashmiri Migrants के लिए वोटिंग के क्या इंतज़ाम हैं और उसको लेकर क्या कुछ अपडेट्स आई हैं, आइए जानते हैं। इलेक्शन कमीशन ने वोटर जागरूकता को बढ़ावा देने के लिए और चुनाव की इंटीग्रिटी बनाए रखने के लिए कई नए कदम उठाए हैं और कई नए प्रोग्राम्स को लॉन्च भी किया है। ऐसे में Kashmiri Migrants के लिए भी एक कॉम्प्रिहेंसिव वोटिंग स्कीम को अनाउंस किया गया है। ये स्कीम Kashmiri Migrants के लिए इन लोकसभा इलेक्शंस में भागीदारी को बढ़ाने का मकसद रखती है। विशेष रूप से बारामूला, श्रीनगर और अनंतनाग राजौरी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जो कश्मीरी माइग्रेंट वोटर्स लिस्टेड हैं, उनके लिए प्रोग्राम लॉन्च किया गया है। इलेक्शन कमीशन ने दो कैटेगरीज जारी की हैं इसमें, स्पेसिफाइड और नोटिफाइड वोटर्स। तो Kashmiri Migrants अपना वोट कैसे डाल सकते हैं, आगे ध्यान से सुनिए। इलेक्शन कमीशन ने दो मुख्य तरीके निर्धारित किए हैं इसके लिए। जो पहला तरीका है वो उन लोगों के लिए है जो व्यक्तिगत रूप से वोट डालना चाहते हैं, यानी खुद जाकर पोलिंग स्टेशन में वोट डालना चाहते हैं। उनके लिए 26 स्पेशल पोलिंग स्टेशन सेटअप कर दिए गए हैं, जहां 21 Jammu में होंगे, एक उधमपुर में और 4 दिल्ली में। ये उन्हें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के जरिए भाग लेने की सुविधा प्रदान करता है, जो भी लोग आसपास रिलीफ कैंप्स में रहते हैं उनके लिए। और दूसरा तरीका है माइग्रेंट पोस्टल बैलेट्स को चयन कर सकते हैं फॉर्म ट्वेल्व सी भरकर, यानी कि जो भी कश्मीरी माइग्रेंट है वो पोस्टल बैलेट के तरीके से उसको सेलेक्ट कर कर फॉर्म ट्वेल्व सी भरकर अपना वोट डाल सकता है। और ये फॉर्म्स कम से कम मतदान तारीख से 10 दिन पहले Jammu के असिस्टेंट रिटर्निंग ऑफिसर तक पहुंच जाने चाहिए। इस प्रक्रिया को और सुधारने के लिए माइग्रेंट्स इलेक्टोरल रजिस्ट्रेशन ऑफिसर यानी कि ई आर ओ से संपर्क कर सकते हैं। अपने वर्तमान निवास स्थल में जाकर देश भर में कहीं भी ये ई आर ओ ऑफिसर उन्हें मिल सकता है। इलेक्शन कमीशन ने माइग्रेंट वोटर को विवरण तक पहुंचाने के लिए ये एक सुविधा ई आर ओ नेट के माध्यम से भी प्रदान की है। अब अगर बात करें चुनाव के अनुमानित समय के स्केड्यूल की, तो उसमें Jammu और Kashmir में लोकसभा चुनाव जो हैं वो 5 चरणों में आयोजित किए जाएंगे, जो अलग-अलग क्षेत्रों में होंगे। 19 अप्रैल को उधमपुर में, 26 अप्रैल को Jammu में, 7 मई को अनंतनाग राजौरी में, 13 मई को श्रीनगर में और 20 मई को बारामूला में, और इनकी गिनती की जाएगी 4 जून को।
मतदान व्यवस्था के सहायक बनाने के लिए इलेक्शन कमीशन ने स्पेसिफाइड और नोटिफाइड मतदाताओं के लिए सहायक रिटर्निंग ऑफिसर यानी कि ए भी नियुक्त किए हैं। और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने ऑनलाइन सुविधा को भी एक्सटेंड किया है, जो माइग्रेंट वोटर्स के लिए ज़रूरी फॉर्म्स को उनके वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे उनकी पहुंच स्थिति से जुड़ाव को ध्यान में रखा जा सके। यानी कि जो हम ट्वेल्व सी फॉर्म की बात कर रहे थे पोस्टल बैलेट की तरफ जिन्होंने वोट देना है, वो लोग ऑनलाइन भी वेबसाइट पे जाके, इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे जाके वो फॉर्म भर सकते हैं और अपने ईआरओ को जाके सबमिट कर सकते हैं। और मैं अगर आपको बता दूं कि जो ई आर ओज़ हैं उनकी एक महत्वपूर्ण भूमिका जो है वो इस पूरे के पूरे वोटिंग में आ, शामिल रहेगी, क्योंकि जितनी भी डिटेल्स को वेरीफाई करना है और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग जो भी होगी उसके लिए भी जो ई आर ओज़ हैं वो अपना पूरा का पूरा ध्यान जो है इस तरफ लेके जा रहे हैं, क्योंकि उनको स्पेसिफिकली इसीलिए चयन किया गया है माइग्रेंट वोटर्स के लिए जो भी वोटिंग होगी उसके लिए वो वहाँ पर रहें और उनकी सहायता कर सकें। इन उपायों के साथ इलेक्शन कमीशन का लक्ष्य है कि Kashmiri Migrants को चुनाव प्रक्रिया में गतिविधियों में शामिल करके लोकतंत्र को मजबूत बनाना। इन उपायों के साथ इलेक्शन कमीशन का लक्ष्य है कि Kashmiri Migrants को चुनावी प्रक्रिया में और इसकी गतिविधियों में शामिल करके लोकतंत्र को मजबूत बनाना, इंक्लूसिविटी को बढ़ावा देना और फ्री एंड फेयर इलेक्शंस की नीतियों को समर्थ करना। देश और दुनिया की ऐसी बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए JK News Today.